हेलो दोस्तों दोस्तों कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रखी है वो आ रखी है NPCIL की तरफ से, nuclear power corporation of India limited की तरफ से। यहाँ पे बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी निकाली गई है। बेसिकली यहाँ पे जो आपको टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी देखने को मिलेगी, अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी 170 प्लस, मतलब कि टोटल 177 के अप्रॉक्स आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इंडिया में किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, कहीं से भी, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी सारी कैटेगरी के फॉर्म यहाँ पे फिल कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे बढ़िया बात यह है कि कोई आपका एग्ज़ाम नहीं होने वाला, नो एग्ज़ाम। और यहाँ पे फॉर्म फीस भी यहाँ पे जीरो रुपये रखा गया, मतलब कि आपको यहाँ पे एक रुपया भी पे नहीं करना, फ्री का ही आपको फॉर्म देखने को मिलेगा। बस आपको फॉर्म को अप्लाई कर देना है, ठीक है। फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पे एलिजिबल रहने वाला है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो मेरे भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। जब भी आप वीडियो को लाइक करते हैं तो हमको मोटिवेशन मिलता है ऐसी बेहतरीन वीडियो बनाने का, और ये वीडियो ऑटोमेटिकली उन लोगों तक पहुंच जाता है जो कि एलिजिबल रहने वाला है। तो यहाँ पे आपका जो लाइक का टारगेट रहेगा 350 प्लस आपको लाइक करवा देना, 350 प्लस ही लाइक करवा देना। अपने दोस्तों में, अपने जो ग्रुप्स है, कॉलेज ग्रुप्स हैं, उसमें वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा मेरे भाई। और कमेंट बॉक्स में अपनी ब्रांच को जरूर से मेंशन कर देना, कौन सी आपकी ब्रांच है, कौन सा आपका ट्रेड है, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपकी ब्रांच और आपके ट्रेड से रिलेवेंट आपको देखने को मिले। और मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक प्रोवाइड करवा रखा है टेलीग्राम चैनल का, व्हाट्सएप ग्रुप का, लिंक्डइन का, इंस्टाग्राम का, फेसबुक ग्रुप का, ये सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। जाके ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर आपको प्रीमियम टाइप की जॉब का अपडेट दिया जाएगा। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, पास में जो घंटी वाला आइकन है उसको दबा दे, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का Notification सबसे पहले मिल पाए। और आपका भाई इस चैनल पे इंजीनियरिंग जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे आपको अप्लाई कैसे करना है उस प्रोसेस के बारे में। देखिए आपको स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करना पड़ेगा। जो जो स्टेप्स बता रहा हूँ उन स्टेप्स को आपको फॉलो करना है, डायरेक्टली आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे जो फॉर्म रहेगा ऑफलाइन आपको सबमिट करना पड़ेगा। कैसे सबमिट करना है उसके बारे में पूरा डिटेल में बताऊंगा, वीडियो को बस ध्यानपूर्वक आपको देखना है। तो यहाँ पे मैंने डायरेक्टली Notification डाउनलोड कर लिया है। इसी Notification के आपको लास्ट के अंदर एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा, जिसको आपको हार्ड कॉपी आपको निकलवा लेना है, प्रिंट आउट निकलवा लेना है, उसको आपको फिल करना है और इन्वॉल्व में डाल के जो जो डॉक्यूमेंट बता रहा हूँ वो आपको डाल के वहाँ पर भेजना है, जो एड्रेस मैं आपको अभी बताऊँगा। तो यहाँ पर जो वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी, nuclear power corporation of India limited NPCIL की तरफ से यहाँ पे अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंटरप्राइजेज रहने वाला, और यहाँ पे इनकी एक साइट है काकापुरा गुजरात साइट यहाँ पे रहने वाली है। यहाँ पे ही आपका लोकेशन रहेगा, जो भी आपका जॉब लोकेशन आपको देखने को मिलेगा काकापुरा गुजरात, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट के बारे में। बेसिकली मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, यहाँ पे क्या है ना कि अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम निकाला गया है। अब बहुत सारे बच्चों को एक सबसे बड़ी चीज़ का डाउट होता है कि भैया अप्रेंटिसशिप क्या होता है, इंटर्नशिप क्या होता है। देखिए अप्रेंटिसशिप और इंटर्नशिप दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। अप्रेंटिसशिप मतलब होता है कि जब आपकी बी बी टेक, डिप्लोमा या I T I ख़त्म हो जाता है उसके बाद किया जाता है, मतलब कि आप पास आउट होने चाहिए। और अगर आप इंटर्नशिप कर रहे हैं तो उसमें पास आउट मैटर नहीं करता, बस आप कभी भी कर सकते हैं, ठीक है। जब से आपने I T I, diploma, B B tech शुरू किया है तब से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये उन लोगों के लिए जो पास आउट हो चुके हैं, ठीक है, जिनका रिजल्ट डिक्लेयर हो चुका है, ठीक है। अब लास्ट डेट की बात कर लेते हैं। यहाँ पे इन्होंने एक मेंशन किया है पंद्रह सात दो हज़ार बाईस लास्ट डेट किसका रहने वाला है, उससे पहले पहले आपको फॉर्म को भर देना है। अप्रेंटिसशिप करने के बहुत फ़ायदे यार, जब भी यहाँ पे वैकेंसी निकलेगा फ्यूचर के अंदर तो आपका एक्सपीरियंस एज ए काउंट हो जाएगा। बहुत सारी जगह अप्रेंटिसशिप एज एक्सपीरियंस काउंट होता है एक साल का। जहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जाता है तो वहाँ पे अगर आपने एक साल की अप्रेंटिसशिप की है और एक साल का आपके पास एक्सपीरियंस है तो वो एज ए एक साल का एक्सपीरियंस काउंट हो जाता है एक्सपीरियंस वाला का, ठीक है। तो इसको देख लेते हैं, यहाँ पे पूरा का पूरा बता रखा है तो आप इसको अच्छे से देख लेना। बात कर लेते हैं यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो बेसिकली यहाँ पे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगा वो आपका IT वालों के लिए बम्पर अपॉर्चुनिटी है। देख पा रहे हैं electrician, fitter, instrument mechanic, electronic, COPA और भी बहुत सारी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। वेल्डर का देखने को मिल जाएगा, टर्नर का देखने को मिल जाएगा, मशीनिस्ट का, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का आपको देखने को मिल जाएगा। टोटल मिला कि यहाँ पे जो आपको सीटें दे रखी है एक सौ सतहत्तर, मतलब कि मैंने आपको मेंशन किया था एक सौ सत्तर प्लस, यहाँ पे सात ज़्यादा ही है, एक सौ सतहत्तर सीटें आपको देखने को मिलेगी। और ये जो अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम आपका चलेगा एक साल का चलेगा, यहाँ पे आपका IT आपके पास होना चाहिए, ठीक है, एज एक्सपीरियंस आपके लिए काउंट हो जाएगा। बात कर लेते हैं एज क्राइटेरिया की। मिनिमम जो एज क्राइटेरिया रहेगा वो चौदह वर्ष रहेगा, फोर्टीन ईयर, ठीक है, और मैक्सिमम रहेगा twenty four year. Age relaxation बिल्कुल दिया जाएगा। ओबीसी कैटेगरी को तीन साल का, एससी एसटी कैटेगरी को पाँच साल का, और जो मेरे भाई बहन पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में आते हैं फॉर ए जनरल कैंडिडेट दस साल का, फॉर ए ओबीसी कैंडिडेट तेरह साल का, for S C S T candidate पंद्रह साल का आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। और यहाँ पे किस डेट के अकॉर्डिंग एजुकेशन क्वालिफिकेशन सारी चीज़ें काउंट होगी, इस डेट के अकॉर्डिंग आपकी काउंट होने वाली है, तो आप इसको ध्यान में रखिएगा। अब बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। देखिए पहली बात ये आती है, आपने कभी अप्रेंटिसशिप किया नहीं होना चाहिए अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। ऐसा नहीं कि आप दो दो तीन तीन बार अप्रेंटिसशिप कर चुके हैं। पहली बात है एक बार अप्रेंटिसशिप होता है, ठीक है। आज जैसे कि अगर आपने बी बी टेक तो आप एक बार अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं, उसके बाद आप अप्रेंटिसशिप नहीं कर सकते दूसरी बारी, ठीक है। तो अगर आपने पहले कभी किया है तो आप यहाँ पे अप्रेंटिसशिप नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे कुछ यहाँ पे आपका फिजिकल फिटनेस के बारे में बताया गया कि छाती का फुलाव 3.8 मीटर सेंटीमीटर से कम ना हो, यहाँ पे वजन आपका 25.4 केजी से कम ना हो, ऊंचाई आपकी 137 सेंटीमीटर होनी चाहिए। ये फिजिकल फिटनेस आपको यहाँ पे थोड़ा सा देख के चलना पड़ेगा। बात कर लेते हैं स्टाइपेंड के बारे में। देखिए यहाँ पे स्टाइपेंड अच्छा खासा दे रखा है, देख लेते हैं यहाँ पे जो आपका स्टाइपेंड रहेगा फिटर का, टर्नर का, मशीनिस्ट का, इलेक्ट्रीशियन का, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक का, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का, रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का या मैकेनिक का, तो आठ हज़ार आठ सौ पचपन रुपये, लगभग नौ हज़ार रुपये आपका स्टाइपेंड दिया। ये है आईटीआई कैंडिडेट का, ठीक है। इतना नहीं देते लेकिन आपको अच्छा खासा स्टाइपेंड आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। और जो मेरे भाई बहन यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन असिस्टेंट का, computer operator and programming assistant का या वेल्डर का है, उनको सात हज़ार सात सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको मिलेगा, जो कि एक साल तक आपको देखने को मिलेगा। रिजर्वेशन कोटा बिल्कुल यहाँ पे दिया जाएगा। सिलेक्शन आपका कैसे होगा मैं आपको बता देता हूँ। जितने भी आपने मार्क्स गेन किए हैं आईटीआई के अंदर, उसके बेस पे ही आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। उसके बाद आपका यहाँ पे मेरिट लिस्ट जारी होगी, देन फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपका होने वाला है। एक वर्ष का होगा। ये सारी चीज़ें आपको दे रखी है, जिसको अच्छे से रीड आउट कर लेना, पढ़ लेना। हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। देखिए, मैं आपको इसका Apply लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, डायरेक्टली उस पर क्लिक करके आपको फॉर्म को भर देना है। और यहाँ पे एक एड्रेस दे रखा है, इस एड्रेस पे आपको फॉर्म को भेजना है। कैसे भेजना है मैं आपको बता देता हूँ। नीचे आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको एक फॉर्म दिखेगा, इस फॉर्म को आपको भर देना है। इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट क्या क्या रहेंगे, आपका दसवीं का सर्टिफिकेट रहेगा सेल्फ अटेस्टेड, आपका यहाँ पे आईटीआई का सर्टिफिकेट रहेगा, ठीक है। सारे जो भी मार्कशीट रहेगी वो आपको अटैच करके फोटो वोटो लगा के अच्छे से आपको जो एड्रेस मैंने आपको ऊपर बताया था उस एड्रेस पर आपको यहाँ पर भेज देना है, ठीक है। लास्ट डेट पंद्रह सात दो हज़ार बाईस रहने वाले, उससे पहले पहले आपके यहाँ पे ऑफलाइन फॉर्म को भेज देना है। अच्छी अपॉर्चुनिटी है, एक साल आप अप्रेंटिसशिप जरूर करिए। अप्रेंटिसशिप की वैल्यू हमेशा से रहती है और आगे बहुत रहने वाली है। इसलिए मैं बार बार आप सभी लोगों से गुजारिश करता रहता हूँ कि मेरे भाई खाली बैठने से अच्छा अप्रेंटिसशिप प्रोग्राम कर ले। यहाँ पे सीटें भी काफ़ी बढ़िया हैं, आपको यहाँ पे अपॉर्चुनिटी देखने को भी मिल सकती है, आपको यहाँ पर सिलेक्शन होने के चांसेस भी हैं, ठीक है। तो Apply ज़रूर कर देना, एक साल का एक्सपीरियंस गेन कर लेना। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड एंड कमेंट करके जरूर बताना कि आपकी ब्रांच कौन सी है, आपका ट्रेड कौन सा है, ताकि आने वाली जॉब्स अपडेट आपकी ब्रांच और आपके ट्रेड से रिलेवेंट आपको देखने को मिले। ऑल द वेरी बेस्ट, जय हिंद।